Hello everyone, welcome to success with Rai academy. तेईस सितंबर 2020 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की मोटिवेशनल लाइन, जिन लोगों को पढ़ने की आदत है वह अपने जीवन में कभी अकेले नहीं हो सकते हैं। देखिए, अगर सिर्फ स्टूडेंट के तौर पर बात करते थे अभी हम, तो अगर उससे एक स्टेप आगे हम बढ़कर बात करें तो बहुत लोग को रात में नॉवेल्स पढ़ने की आदत होती है या फिर कुछ वो मैगज़ीन पढ़ते हैं, किताबें पढ़ते हैं। तो वह व्यक्ति जो किताबों से दोस्ती करता है वो कभी अकेला नहीं रहता है, क्योंकि उसे उसमें ही अपनी दुनिया दिखती है, उसमें ही वो शांति महसूस करता है, यानी कि किताबों में ही वह खोया रहता है। अब किताबों से उसे जब वो, जाहिर सी बात है, जब वो पढ़ता होगा तो किताबों को, तो उससे उसे सीखने को भी कुछ ना कुछ ज़रूर मिलता होगा। इसलिए आप सबसे पहले किताबों से दोस्ती करिए, और अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको तो दोस्ती करनी ही है। इसलिए किताबों पर अगर आप ज़्यादा फोकस करेंगे तो वो आपको किसी न किसी रूप में सहयोग करेंगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। न्यूज़, नेशनल न्यूज़ है हमारे लिए, तीन नेशनल न्यूज़ है। पहली न्यूज़ है, तनाव घटाने की तैयारी, एलएसी पर सैन और सैनिक नहीं भेजेंगे भारत और चीन। दोनों देशों के बीच चौदह घंटे तक चली कमांडर स्तरीय वार्ता में बनी सहमति। दूसरी न्यूज़ है, प्रधानमंत्री सैंतीस जिलों के ग्रामीणों को देंगे घरौनी। गांधी जयंती पर प्रदेश के, यानी कि उत्तर प्रदेश के 350 गांवों के निवासियों को मिलेंगे उनके घरों के दरवाजे दस्तावेज। नेक्स्ट है, असंगठित क्षेत्र के 40 करोड़ श्रम, यहाँ पर होगा 40 करोड़ श्रमिकों को मिलेगी सुरक्षा। तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। पूर्वी लद्दाख स्थित वास्तविक नियंत्रण रेखा पर बने सैन्य तनाव को खत्म करने के में जुटे भारत और चीन के बीच इस बात की सहमति बनी है कि वे सीमा पर अब और सैनिकों की तैनाती नहीं करेंगे। यह सहमति सोमवार को दोनों देशों के बीच तकरीबन 14 घंटे तक चली कमांडर स्तरीय वार्ता में बनी है। 10 सितंबर को दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की मास्को में हुई बातचीत में पाँच मुद्दों पर बनी सहमति के बाद यह पहली सैन्य वार्ता थी। दोनों पक्षों ने मंगलवार को संयुक्त बयान जारी कर इसकी जानकारी दी है, जो इस बात को बताता है कि माहौल में कुछ सुधार हुआ है। हालाँकि इसमें समूचे पूर्वी लद्दाख के सैन्य तनाव को कम करने में मदद मिलेगी, यह कह पाना जल्दबाजी है। संयुक्त बयान में भारत व चीन के बीच सैन्य कमांडर स्तर के छठे दौर की बातचीत हुई थी। दोनों पक्षों में एलएसी पर हालात को स्थिर बनाने को लेकर बहुत ही गहराई से विचारों का आदान प्रदान हुआ था। संयुक्त बयान में उन बातों का जिक्र है जिसको लेकर सहमति बनी है। ये है ग्राउंड यानी विवाद वाली जगह पर संवाद को बढ़ाना, एक दूसरे को लेकर गलतफहमी दूर रहना, फ्रंट लाइन यानी सीमा पर और सैनिकों की तैनाती को रोकना, ग्राउंड पर यथास्थिति बदलने से रोकना। दोनों पक्ष कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएँगे जिससे मौजूदा हालात और पेचीदा हो जाए।
नेक्स्ट न्यूज़ है, प्रधानमंत्री सैंतीस जिलों के ग्रामीणों को देंगे घरौंदी। देश की आज़ादी के तिहत्तर साल बाद सूबे के गाँव यानी उत्तर प्रदेश के गाँवों के आबादी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को उनके मकानों का मालिकाना हक मिलेगा। यह मुमकिन होगा केंद्र सरकार की स्वामित्व योजना के ज़रिए, जिसके तहत गाँव के आबादी क्षेत्रों की संपत्ति का सीमांकन किया जा रहा है। गांधी जयंती पर 2 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए उत्तर प्रदेश के सैंतीस जिलों के 350 गाँवों के निवासियों को उनके मकानों के स्वामित्व प्रमाण पत्र के तौर पर ग्रामीण आवासीय अभिलेख वितरित कर सकते हैं। गाँवों के लोगों के पास अपने खेतों के स्वामित्व को दर्शाने वाले दस्तावेज़ के तौर पर खतौनी तो होती है, लेकिन जिस मकान में वे पीढ़ियों से रहते हैं, आए हैं, उसके मालिकाना हक का उनके पास कोई अभिलेख नहीं होता है। संपत्तियों पर अतिक्रमण के कारण गाँव में आए दिन झगड़े फसाद होते रहते हैं। गाँव के आबादी क्षेत्र की संपत्तियों का सीमांकन करके ग्रामीणों को उनके मकानों पर उनके स्वामित्व को दर्शाती घरौंदी मुहैया कराने के लिए गत 24 अप्रैल को प्रधानमंत्री ने स्वामित्व योजना का शुभारंभ किया था। योजना के तहत ड्रोन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से गाँवों के आबादी क्षेत्र की एरियल फोटोग्राफी कर उसमें निहित संपत्तियों का सीमांकन किया जा रहा है। सीमांकन के आधार पर घरौंदी मुहैया कराई जाएगी। घरौंदी का एक फ़ायदा यह होगा कि ग्रामीण अपने मकान के एवज में बैंक से लोन ले सकेंगे। नेक्स्ट है, असंगठित क्षेत्र के 40 करोड़ श्रमिकों को मिलेगी सुरक्षा। मंगलवार को बहुप्रतीक्षित नए श्रम विधेयक को लोकसभा में पारित कर दिया गया। नए श्रम कानून से देश के असंगठित, संगठित दोनों प्रकार ही के श्रमिकों को कई तरह की नई सुविधाएँ मिलेंगी। सभी श्रमिकों को नियुक्ति पत्र देना अनिवार्य होगा, वेतन का डिजिटल भुगतान करना होगा, साल में एक बार सभी श्रमिकों का हेल्थ चेकअप भी करना अनिवार्य होगा। वहीं उद्यमियों के लिए कारोबार आसान बनाने के लिए भी कई प्रावधान किए गए हैं। लोकसभा ने इसे ध्वनिमत से पारित कर दिया। बुधवार को इसे राज्यसभा में भी मंजूरी मिल सकती है। लोकसभा के केंद्रीय श्रम मंत्री संतोष गंगवार ने व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य एवं कार्यदशाएँ संहिता, औद्योगिक संबंध संहिता एवं सामाजिक सुरक्षा संहिता को पेश किया। उन्होंने कहा कि तिहत्तर साल के इतिहास में पहली बार श्रम कानून में श्रम कानून में बदले जा रहे हैं। ये नियोक्ता और श्रमिक दोनों के लिए फायदेमंद होंगे। मजदूर संहिता पहले ही अधिसूचित हो चुकी है। इन चार संहिताओं में पुराने उनतीस कानूनों को एकीकृत किया गया है। तो ये नेशनल न्यूज़ थी तीन हमारे लिए। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा इंटरनेशनल पेज।
विश्वास के संकट से गुजर रहा यूएन, ये स्टेटमेंट दिया है मोदी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र व्यापक सुधार के अभाव में विश्वास के संकट से गुजर रहा है। दुनिया को बहुपक्षीय सुधारों की जरूरत है जिसमें सभी को मौजूदा चुनौतियों से निपटने व मानव कल्याण के लिए आवाज़ उठाने का मौका मिले। प्रधानमंत्री मोदी ने मंगलवार को चार मिनट के एक वीडियो संदेश के जरिए संयुक्त राष्ट्र महासभा की एक उच्च स्तरीय बैठक को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि हम पुरानी संरचना के जरिए मौजूदा चुनौतियों का सामना नहीं कर सकते हैं। व्यापक सुधारों के बगैर यूएन को विश्वास के संकट का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने बताया कि भारत सुधार की दिशा में दूसरे देशों के साथ मिलकर काम करने को उत्सुक है। प्रधानमंत्री मोदी ने सुधार की यह अपील ऐसे समय की जब भारत हाल में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के तौर पर चुना गया है। अब ये इंटरनेशनल पेज की एक न्यूज़ थी। नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में तीन न्यूज़ है हमारे लिए। पहली न्यूज़ है बिज, बिजली क्षेत्र के अंधियारे में नवीन ऊर्जा का संचार। दूसरा है इस फेस्टिवल सीजन में छोटे व्यवसाय में लाएं तेजी। और तीसरी न्यूज़ है म्यूचुअल फंड कम, कंपनियां खुद को बैंक न समझें। ये स्टेटमेंट दिया है सेबी ने। पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। कोविड नाइन्टीन की वजह से जिस तरह आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हुई हैं उससे पारंपरिक बिजली क्षेत्र की स्थिति बेहद खस्ताहाल है। लेकिन नवीन ऊर्जा सेक्टर और ख़ास तौर पर सौर ऊर्जा परियोजनाओं को लेकर देसी विदेशी निवेशकों का उत्साह पूरी तरह से बरकरार है। जून अगस्त 2020 के दौरान कुल 5,570 मेगावाट क्षमता की चार सौर ऊर्जा परियोजना लगाने की निविदा सफलतापूर्वक संपन्न कर ली गई है। इस वर्ष जनवरी के बाद से भारत में 18,770 मेगावाट क्षमता की सौर परियोजनाओं में करीब 20 अरब डॉलर यानी लगभग डेढ़ लाख करोड़ रुपए के निवेश का प्रस्ताव आया है। सबसे अहम बात यह है कि इन परियोजनाओं के तहत दो दशमलव छत्तीस से दो दशमलव बानवे रुपये प्रति यूनिट की दर से बिजली उत्पादन का प्रस्ताव रखा गया है। बिजली मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक इस वर्ष जनवरी के बाद से कुल 700 परियोजनाओं के लिए निविदा प्रक्रिया पूरी की गई है। इनमें से 13,200 मेगावाट क्षमता के लिए तीन परियोजनाओं के लिए निविदा प्रक्रिया जनवरी में पूरी की गई थी, जबकि 5,570 मेगावाट क्षमता की चार परियोजनाओं के लिए कंपनियों ने जून से अगस्त के दौरान बोली गई थी। इन चार परियोजनाओं की बोली में एक दर्जन देसी विदेशी कंपनियों ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट है, इस फेस्टिवल सीजन में छोटे व्यवसायों में लाएं तेजी। ग्राहक हमेशा तीन चीज़ों की, की परवाह करते हैं: चयन का बड़ा दायरा, अच्छी वैल्यू एवं सुविधाजनक और भरोसेमंद खरीदारी का अनुभव। विक्रेता इन बातों पर ध्यान देते हैं कि उपभोक्ता को वे अपनी रणनीति के केंद्र में रखें और ग्राहकों को सहज अनुभव मिले। हमने भारत में सात साल पहले कुछ सौ विक्रेताओं के साथ शुरुआत की थी और अब अमेज़ॉन डॉट इन पर छः दशमलव पाँच लाख से अधिक विक्रेता हैं। आठ लाख से अधिक बुनकर व कारीगर और लगभग तीन लाख महिला उद्यमी अमेजॉन डॉट इन पर भरोसा करते हैं। हमने 10 मिलियन छोटे व्यवसायों को डिजिटल बनाने 2025 तक भारत के, भारत से निर्यात को 10 बिलियन डॉलर तक बढ़ाने का एक लाख इंक्रीमेंटल रोज़गार सृजन के लिए एक बिलियन डॉलर के अतिरिक्त निवेश की घोषणा की है। नेक्स्ट है, म्यूचुअल फंड कंपनियाँ खुद को बैंक ना समझें। शेयर बाज़ार के नियामक सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी ने देश की म्यूचुअल फंड कंपनियों को दो टूक कहा है कि वे बैंक की तरह व्यवहार न करें। उनका काम निवेश करना है और वे वहीं तक सीमित रहें। Association of mutual fund of India यानी एम्फी की सालाना बैठक को संबोधित करते हुए त्यागी ने म्यूचुअल फंड उद्योग को और मज़बूत बनाने के लिए जल्द ही कुछ नए नियम बनाने का ऐलान किया है। लेकिन उन्होंने कहा कि अपने लोन ग्राहकों को मॉरेटोरियम की जिस तरह की सुविधा बैंक दे सकते हैं, म्यूचुअल फंड कंपनियाँ अपने निवेशकों को मासिक निवेश टालने बिल्कुल वैसी ही सुविधा कतई नहीं दे सकती हैं। बैंकों के पास पूंजी पर्याप्तता का अच्छा खासा स्तर होता है, उन्हें आरबीआई की मदद का भरोसा रहता है। सेबी एक नियामक के तौर पर किसी को भी स्मॉल कैप फंड्स में निवेश करने को प्रोत्साहित नहीं कर रहा है, लेकिन मल्टी कैप फंड्स को अपने नाम के अनुरूप ही होना चाहिए। सेबी चेयरमैन ने माना कि दूसरे निवेश बाजारों की तरह म्यूचुअल फंड बाज़ार में भी तरलता की कमी से की कमी है। सेबी इस समस्या को दूर करने के लिए कुछ उपायों पर विचार कर रहा है। तो ये बिजनेस पेज की तीन न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है किसान कल्याण के नए मापदंड। जब प्रधानमंत्री किसानों को वे अधिकार दे रहे हैं जो उन्हें सत्तर वर्ष पूर्व मिलने चाहिए थे, तो कुछ विपक्षी नेता यह भ्रम फैला रहे हैं कि सरकार एमएसपी समाप्त करने जा रही है। इसी पर लिखा गया आर्टिकल, और यह आर्टिकल लिखा है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा। दूसरा आर्टिकल है अंध विरोध में तब्दील होता विरोध। कृषि विधेयकों के विरोध में वही तरीके अपनाए जा रहे हैं जो नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ अपनाए गए थे। इसी पर लिखा गया है आर्टिकल, और यह आर्टिकल लिखा है दैनिक जागरण के एसोसिएट एडिटर राजीव सचान द्वारा। तीसरा आर्टिकल है व्यर्थ का टकराव। जिस तरीके से कृषि विधेयक को लेकर सत्ता और पक्ष में और विपक्ष में टकराव हो रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ व्यर्थ का एक टकराव है। पहले आर्टिकल से शुरू करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार अपने कार्यकाल में ही से ही पहले कार्यकाल से ही किसानों के हितों के लिए प्रतिबद्ध रही है। किसानों को लुभाने वाली घोषणाओं के बजाय प्रधानमंत्री का जोर कृषि क्षेत्र को समृद्ध और किसानों को सशक्त बनाने पर रहा है। सरकार किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य को लेकर चल रही है और इस दिशा में अनेक कदम उठाए गए हैं। इसी कड़ी में कृषि सुधार से संबंधित तीन विधेयक सदन में लाए गए हैं। पहला विधेयक देश के अन्नदाताओं को बिचौलियों के चुंगल से मुक्ति दिलाने के साथ साथ अपने उसे अपनी उपज को इच्छानुसार मूल्य पर बेचने की आज़ादी देगा। पहले हमारे किसानों का बाजार सिर्फ स्थानीय मंडी तक सीमित था, उसके खरीदार सीमित थे, बुनियादी ढांचे की कमी थी और मूल्यों में पारदर्शिता की कमी थी। इस कारण उन्हें अधिक परिवहन लागत, लंबी कतारों, नीलामी में देरी और स्थानीय माफिया की मार झेलनी पड़ती थी। अब उन्हें राष्ट्रीय बाजार में अवसर मिलने के साथ साथ बिचौलियों से यही मायने में मुक्ति मिलेगी। विपक्षी दल भूल जाते हैं कि स्वामीनाथन आयोग की जिन सिफारिशों को कांग्रेस सरकार ने 2006 में ठंडे बस्ते में डाल दिया था, उन्हें मोदी सरकार ने पूरा किया है। मोदी सरकार एमएसपी में लागत वृद्धि कर रही है, जिसकी एक बानगी गत दिवस भी देखने को मिली है। वर्ष 2014 की तुलना में गेहूं की एमएसपी इकतालीस प्रतिशत, धान की तिरालीस, मसूर की तिहत्तर, उड़द की चालीस, मूंग की साठ, अरहर की चालीस, सरसों की बावन, चने की पैंसठ, मूंगफली की बत्तीस प्रतिशत से ज़्यादा हो गई है। जहां कई विपक्षी पार्टियों ने वर्षों तक किसानों के नाम पर केवल राजनीति की, वहीं मोदी सरकार ने शास्त्री जी के जय जवान जय किसान के नारे को आगे ले जाते हुए दर्जनों ऐसे काम किए हैं जिनसे किसान तेजी से खुशहाली के मार्ग पर अग्रसर है। मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद कृषि बजट में पैंतीस दशमलव छह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। सोलह दशमलव अड़तीस करोड़ किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं। माइक्रो इरिगेशन में उनतालीस दशमलव चार फीसद वृद्धि हुई। कृषि यंत्रीकरण का बजट बारह बारह सौ अड़तालीस गुना किया गया। कृषि ऋण सत्तावन फीसदी अधिक दिया गया और कृषि ऋण में दी जाने वाली छूट में निवेश 150 फीसदी बढ़ा। मोदी सरकार ने आरसेप से बाहर आकर भी किसानों को चीन के नकारात्मक प्रभाव से बचाया है। सरदार पटेल का कहना था, इस धरती पर अगर किसी को सीना तान कर चलने का हक है तो वह धन धान्य पैदा करने वाले किसान को है। मुझे यह कहते हुए गर्व है कि मोदी सरकार ने किसानों को यह अधिकार देने का काम किया है। किसानों के कल्याण के लिए उठाए जा रहे इन कदमों का सुपरी सुपर परिणाम शीघ्र ही देश के समक्ष आएगा और आत्मनिर्भर भारत के लिए हो रहे प्रयास से हमारे अन्नदाता किसानों की बराबर की भूमिका होगी। नेक्स्ट है, अंध विरोध में तब्दील होता विरोध। कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और कुछ अन्य दलों के किसानों को राह दलों ने किसानों को राहत देने के लिए लाए गए विधेयक के खिलाफ वैसा ही अभियान छेड़ दिया है जैसा उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए के खिलाफ छेड़ा था। उन कानून के खिलाफ लोगों को बरगलाने के लिए छल, कपट और झूठ का जमकर सहारा लिया गया था। लोगों और खासकर मुस्लिम समुदाय को बरगलाने के लिए यहाँ तक कहा गया कि यह कानून उनकी नागरिकता छीनने का काम करेगा। इस अभियान में मीडिया का एक हिस्सा भी शामिल हो गया था और कई कथित बुद्धिजीवी भी इस कानून के खिलाफ जहर उगलने लगे थे। मुस्लिम समुदाय को सड़कों पर उतारकर हिंसक तौर तरीके का सहारा लिया गया, जिस लिया गया था। धरना प्रदर्शन और सड़कों को बाधित करने का सिलसिला देश भर में कायम हो गया था।
आखिरकार जब कोरोना का कहर बढ़ने लगा तो दिल्ली पुलिस ने शाहीन बाग को खाली कराने का काम किया, जो उसे पहले दिन ही करना चाहिए था। हालाँकि सरकार यह कहती रही कि नागरिकता संशोधन कानून का देश के किसी नागरिक से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मुस्लिम समाज को बरगलाने में जुटे लोग तरह तरह के कुतर्क देकर यही राग अलाप रहे हैं कि यह कानून उनके खिलाफ ही है। क्योंकि इधर एक नया चलन यह बन बन गया है कि सरकार के हर फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जाती है, इसलिए नागरिकता संशोधन कानून के मामले में भी दी गई और दो चार दस बीस नहीं बल्कि डेढ़ सौ याचिकाएँ दाखिल कर दी गई हैं। पता नहीं आगे क्या होगा, पर इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती है कि विरोध के नाम पर विरोध की प्रवृत्ति अंधविरोध का रूप ले रही है। अंधविरोध की इसी खतरनाक प्रवृत्ति के चलते कुतर्कों के साथ झूठ का सहारा बड़ी बहादुरी के साथ लिया जाना आम हो गया है। राज्यसभा में जिन सदस्यों ने हद दर्जे का हंगामा किया, जिसके चलते निलंबन की चपेट में आए वे खुद को पीड़ित बताने के लिए हर संभव जतन कर रहे हैं। इसी क्रम में इसका जिक्र करने से बच रहे हैं। वे पीठासीन अधिकारी के सामने मेज पर चढ़कर नारेबाजी करने के साथ धक्का मुक्की भी कर रहे हैं। निलंबित सांसदों में कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, आम आदमी पार्टी के अलावा वामपंथी दलों के भी सदस्य हैं। उनकी माने तो सरकार विपक्ष की आवाज़ दबा रही है। यह चोरी और सीनाजोरी का सटीक उदाहरण है। इस मामले में कांग्रेस और वाम दलों के सांसद एक साथ हैं और एक सुर में बोल रहे हैं कि बोल रहे हैं, लेकिन 2015 के केरल विधानसभा में बजट पेश किए जाते समय विपक्षी विधायकों के हंगामे से आजिज आकर तत्कालीन सरकार ने उनके खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई थी। यह रिपोर्ट इसलिए दर्ज कराई गई थी क्योंकि हंगामा मचा रहे विधायकों ने अध्यक्ष के आसन के साथ कुर्सियाँ और माइक तोड़ डाले थे। नेक्स्ट आर्टिकल है व्यर्थ का टकराव। कृषि विधेयकों को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तकरार जिस तरह खत्म होने का नाम नहीं ले रही है, उससे यही प्रकट होता है कि किसान हित के नाम पर अपने अपने अहम की चिंता अधिक की जा रही है। राज्यसभा में जरूरत से ज़्यादा हंगामा कर सदन की गरिमा से खिलवाड़ करने वाले सांसदों के निलंबन के बाद विपक्ष यह मानने को तैयार नहीं कि उन्होंने कुछ गलत किया है। क्या विपक्ष यह चाह रहा है कि पीठासीन अधिकारी के समक्ष की गई अभद्रता की अनदेखी कर दी जाए? इससे तो संसद में हुड़दंग मचाने वालों को ही बल मिलेगा। जब सत्ता पक्ष सांसदों की निलंबन करने पर विचार करने को तैयार है, तब फिर विपक्ष को भी चाहिए कि वह अपना हठ छोड़े। आखिर यह राजनीतिक हठ नहीं तो और क्या है कि निलंबित सांसद राज्यसभा के उपसभापति की सद्भावना पहल पर भी पसीजने को तैयार नहीं है। विपक्ष की ओर से सदन चलाने के लिए तीन शर्तें पेश की जान, किया जाना जोर जबरदस्ती की राजनीति का ही परिचायक है। तो ये एडिटोरियल पेज के तीन आर्टिकल थे। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा स्पोर्ट्स पेज। स्पोर्ट्स पेज में एक न्यूज़ है और वो न्यूज़ है भारतीय हॉकी टीम के विश्लेषणात्मक कोच सिरोल का इस्तीफा।
पुरुष, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के अगले साल होने वाले टोक्यो ओलंपिक गेम्स से पहले करारा झटका लग गया है, क्योंकि उसके विश्लेषणात्मक कोच क्रिस सिरिलो ने स्वास्थ्य कारणों से अपना पद छोड़ दिया है। ऑस्ट्रेलिया के मशहूर ड्रैग फ्लिकर व ओलंपिक कांस्य पदक और विश्व कप विजेता टीम के सदस्य रहे चौंतीस वर्षीय सिरिलो ने सप्ताहांत में विक्टोरियो में अपने आवास से इस्तीफा भेज दिया था। सिरिलो कोविड 19 महामारी के बीच जून में ऑस्ट्रेलिया लौट गए थे। राष्ट्रीय शिविर को शुरू हुए डेढ़ महीने हो गए हैं, लेकिन सिरोल नहीं लौटे थे। अब पता चला है कि उन्होंने स्वास्थ्य कारणों से भारतीय हॉकी इसे नाता तोड़ दिया है। तो ये 23 सितंबर 2020 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।